दोस्तो आज हम बनाएंगे बच्चों की बहुत ही फेवरेट रेस्पी वो है पोटेटो बाइट्स की बहुत सिंपल रेस्पी है और बहुत टेस्टी है घर की छोटी-मोटी पाटिकले एकदम पर्फेक्ट है अगर घर में कोई मिहमान आने वाला है और जल्दी से कुछ समझ में ना आए तो आप इस रेस्पी को ट्राई कर सकते हैं बहुत ही कम समय में और बहुत कम सामन से बन जाता है ये एक स्टार्टर की रेस्पी है इससे बच्चे तो पसंद करते ही है ये बड़े लोगों को भी बहुत पसंद आती है तो चली इस पोटेटो बाइट्स को बनाना शुरू करते हैं पोटेटो बाइट्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज के आलू लिये हैं इससे चील कर बड़े बड़े टुकुर में काट लेंगे यहां मैंने एक बड़े बरतर में त पानी को फेक देंगे और वापस से इस बाउलों दूसरा पानी लेंगे और इसे एक बार का और धूलेंगे अगर हम आलों को अच्छे से नहीं धूलेंगे तो हमारे पोटेटो बाइट्स क्रिस्पी नहीं बनेंगे ये देखिए वाला पानी काफी हद तक साफ हो गया है अब जो हमने गयस पर पानी को गराम होने किल रखा था उसमें एक चमज नमक डाल देंगे और उसे मिला देंगे अब पानी में आलों को डाल देंगे आलों को हम पानी में 5-6 मिनट तक उबालेंगे इससे इसके अंदर जो भी स्टार्च रह जाएगा वो पानी में आ जाएगा और आलो आधे कुक भी हो जाएगे बीच बीच में नहीं हिलाती भी रहेंगे ताकि आलू चारो तरप से पक जाएं यह देखे पानी में भी अच्छी सुबाल आ गया है पांच मिनट हो गए हैं आलू 50% कुप हो चुके हैं बस अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और आलू को बहार निकाल लेंगे सारे आलू को हमने बहार निकाल लिया है आलू को तलने के लिए पहले हम गैस पर कढ़ए को रखेंगे और उसमें तलने के लिए तेल डाल देंगे जब तक तेल गरम होता है चलिए आगे की तेयारी कर लेते हैं एक बड़े बॉली मैने यापर दो चमचावल काटा लिया है आप इसकी जगे मैदा भी ले सकते हैं और दो चमच कॉन फ्रोर लिया है आप चाहे तो सिर्क मैदे से ही बना सकते हैं अब इसमें आधाय चमच नमक और चोथाय चमच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे इन्हें अच्छी से मिला देंगे अब थोड़ा थोड़ा करके पाने डालेंगे और एक घुल तयार कर लेंगे घुल ना तो बहुत गाड़ा होना चाहिए और ना ही बहुत पतला ये देखी घुल हमारा तयार हो गया है अब इसमें आलों को डाल देंगे और अच्छी से इसके उपर कोटिंग कर लेंगे चमच की सहाथा से इन्हें गरम तेल में डाल देंगे एक बार में कड़ाही में जितने आलों आ जाएं उतने आलों को डाल देंगे इन्हें मेडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे इन्हें पलट पलट कर चारों तरप से अच्छी से फ्राई कर लेंगे आलों फ्राई हो चुके हैं आब फ्लेम को हाई कर देंगे और थोड़ा सा आलो को और क्रिस्पी कर लेंगे आलो बहुत क्रिस्पी हो गये हैं अब इन्हें कड़ाही से बहा निकाल देंगे इसी तरीके से सारे आलो को हम फ्राइ कर लेंगे ये देखिए आलो कितने अच्छी से पक गये हैं बाहर से एकदम किस्पी पर अंदर से देखे कितने सॉफ्ट हैं अब इनके उपर थोड़ा सा नमक थोड़ी से लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाल पाउडर छड़क देंगे इसकी सीजनिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं आपको जो मसाले पसंद हो वो आप इसके उपर डाल सकते हैं हमारे किस्पी पोटेटो बैट्स एक्तम तयार है चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं इनके उपर इस तरीके से तूथ पीक को लगा देंगे इससे एक तो यह दिखेंगे सुन्दर और खाने में भी इजी रहेगा बच्चे अराम से इसे उठा खा सकते हैं बच्चे इसे खा कर फुश हो जाएंगे बच्चों की छोटी मोटी भूख या घर की छोटी मोटी पार्टी के लिए यह एकदम पर्फेक्ट है कम सामान से और कम समय में एकदम टेस्टी रिस्पी तियार हो गई है बहुर टेस्टी रिस्पी है अगर घर में कि पार्टी पार्टी है या बच्चों की बड़े पार्टी उसके लिए एकदम पर्फेट रेस्पी है दोस्तो अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किजे शेयर किजे मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा कर सब्सक्राइब कर दीजे और उसी की बगल में एक घंटी बनी विए उसे दबा दीजिएगा इसे मैं जब भी वीडियो को अप्लोट करूँगी उसकी जानकरी आपको मिल जाएगी Thank you so much for watching Take care, bye bye